चैनल धर्म, और ज्ञामन में… जैसमें हम 10वे अध्याय कर शोर्वन करेंगे जिसमें शुम्र वद्ग करेंगे … शती का 10वे अध्याय जिसमें हम शुम्र वद्ग क क क्वरणन करेंगे ध्यान.... मैं मस्तक पर अल्टिचंद धारण करने वाली शीव शक्ति सुरूप भगवदी कामेश्वरी देवी का हिल्डे से चिंतन करती हूँ वे तपाएं हुए सुवण के समान सुन्दर हैं सुर्य चंद्रमा और अकनिये तीनों ही उनके नेत्र हैं वे अपने मनुहर हातों में धनुषपाश, अंकुषपाश और शूल धारण किये हुए हैं दिशी कहते हैं कि राजन अपने प्राणों से प्यारे भाई ने शुम्ब को मारा देखकर साधी सेना का संगार जान कर शुम्बने को पिठ होकर कहा दुष्ट तुर्गे तू अपने बल के अभिमान आकर जूट मोट का कमण न दिखा तू बड़ी माने नी बनी हुई है किन्तो दूसरी उस्तियों को साहरा लेकर लड़ती है देवी बोली और दुष्ट मैं अकेली ही हूँ इस संसार में मेरी सिवा दूसरी कौन है यह देख मेरी ही विभूतियां है अते मुझ में ही प्रिवेश कर रही है सदंतर भ्रामणी आदी समस्तर देवियां अंबिका देवी के शरीर में लीन हो गई उस समय के वल अंबिका देवी ही रह गई देवी बोली मैं अपनी एश्वले शक्ति से अनिक रूपों में हाँ और पस्तित हुई हूँ उस समय रूपों को मैंने समेट लिया है अब अकेली ही यूद में खड़ी हुई हूँ तुम भी इस्तित हो जाओ रिशी कहते है तनता देवी शुम्ब दोनों में सब एक देवताओ और दानवों को देखते देखके भेंकर यूद चुड़ गया बाणों की वर्शावलती क इस अस्त्रों से और उन अस्त्रों का संखार करके उन दोनों से युद सब लोगों के लिए बड़ा भ्याना प्रतीत हुआ उस समय अंभी का देवी ने जो सेकड़ों दिव्वे अस्त्र ओड़े उन्हें द्यात्तिरा शुम्ब ने उनके निवारक अस्त्रों से काटे डाल उसी प्रिकार शुम्ब ने जो भी दिवे अस्तर जलाए उन्हें परमेश्वरी ने भयांगर हुंकार शब्द से उचारन आदी दुआरा खिलवार से हिन्नष्ट कर डाला तब उस असुन ने सेकरों बानू से देवी को अच्छा दित कर दिया यह देक रोद में बरी हुई उस देवी ने बान मारकर उसका धनूश काट डाला धनूश कट जाने फ़र दैते राज ने शक्ति हाथ में लेकिन तो देवी ने चक्र से उसके हाथ की शक्ति को भी काट गिराया सत्पशाद दैत्यों के स्वामी शुन्द ने सो चांद वाली चमकती हुई ढाल तलवार हाथ में ले उस समय देवी पर धाबा गिया उसके आती ही चंडिका ने अपने धनुष से छोड़े हुई तीक ही बानुद्वार उसकी सुर्जे किर्णों के समान उजवल धाल तलवार को तुरंत काट दिया फिर उस दैत्य की गोड़े और सार्थी मारे गए धनुष तो पहले ही कट चुका बिकाने शुम्ब के साथ बहुत दिर तक यूद करने के पशाथ उसे उठाकर घुमानत प्रत्वी पर पठक दिया पर प्रत्वी पर आने के बाद वह दुश्टात्मा देथ के पुरें चंडिका गवत करने के लिए उनकी और बड़े वित्वेक से दोड़ा तब समस्थ त पर परवतो सही सम्मुची कत्वी को काप्तव भूमी पर गिर पड़ा ततंतर उस दुरात्मा के मारे जाने के पश्चात संपूर्च प्रसन और पूर्ण सवस्थ हो गया तता अकार सुच दिखाई देने लगा पहले जो उत्पात सुचक मेग और उत्पात कार होते थे वह सब शान्त हो गए उस देखते के मारे जाने पर नदिया भी ठीक माल से बहने लगी उस समिशुम की मिल्ट्यों के बार समस्त देवताओं के भर गया गंदवराज मदूर्गीत गाने लगे दूसरे गंदर बाज्य बजाने लगा अफ्सराइन आचने लगी पवित्र वायू बहने लगी सुर्य की प्रभा उत्तम हो गई अगनी शाला पुई बुजी होई थी और आंग अपने प्रजुलित हो गई संपोण दिशाओं में भ्यंकर शब्द शान्त हो गए इस प्रकार माकंदे पुराण में सारवडिंग मन्मंतर की कथा क्यंतक देवी महातम में देवी के द्वारा देवता को वर्दान ध्यान में भुमनेश्वरी देवी का ध्यान करती हूं उनके श्री अंगों की अब प्रताब की शुद्य की समान है और मस्तग पर चज़र में अमकुट सुषुवित हैं वे अब्रे हुए इस्तन और तीन हीत्रों से युक्त हैं उन को आगे करके उनका आतायनी देवी को नमस्कार करते हैं उस समय अभिष्ट की प्राप्ति होने से उनकी मुख कमल दमक उठे उनके प्रिकास से रिसाइवी जगमगा उठी दीवता बोले शर्णागत की पीडादूर करने वाली देवी हमपर प्रसन हो संपूर्ण जगत की मात करती हो तुम अनन बल संपन वैश्ण शक्ति संपन हो इस विश्व की कारण गुता पर आमाया हो देवी तुमने इस समस्का जगत को मुहित कर रखा है तुम्हीं प्रसंद होने प्रफिय प्रमोख्षी प्राप्ति कराती हो देवी संपूर्ण विध्याएं तुमारे ही भि तुम तो इस्तवन करने हो कि प्रधार्टों से भी पर एफम पढ़ावानी हो जब तुम सर्वसरूपदेवी सर्ग और मुक्ष को प्रदान करने वाली हो तब इसी रूप में तुम्हारी इस्तुति हो गई तुम्हारी इस्तुति के लिए इसे अच्छी उक्तियां और क्या हो सकती हैं बुद्धी रूप में तुम सब लोगों के हिर्दे में विराजमान रहने वाली सर्ग एमा मुक्ष को प्रदान करने वाली नरायनी देवी तुम्ही नमशकार है कलाका इस्त आदी रूप से वाली महांगारी हो तुम्ही नमशकार है तुम स्रष्टी पालं संधार की शक्ति पुते सनातनी दीवी गुणू को आधार एम सर्व गुणमाई हूं नरायनी तुम्ही नमशकार है शरण में आए हुई दीनों और पीड़ों की रक्षय में सरवन रहने वाली तुम्ही पी कीerves पर बैठने वाली नरायनी देवी तो है और मुर्गों से घिरी रहने वाली इन रायनी नाजक्ति क्फ दानस्यक्ति दानुप31 दाणों पर धर्टी को उठाए वारा ही रू्प ठाणनी मात्रकृ haul पोगोधिया मात्वiben कोडा लख़ें दाणों के लिए न मंशा की स्वार कि ज़का शाड़ हो शिव दूती रूप से तुम द्यात्यों की महती सेना का संघार करने वाली हो बेंकर रूप धारण कर रिकट करजना करने वाली हो दाड़ों के कारण विक्राल मुख वाली सुशोबित मुख दंड़नी चंद्र स्वरूपा नारायनी तुम्हे नमस्गार है सर्व सरूप सर्वेशवरी सब प्रकार की शक्तियों से संपन्तिय रूप दूर्गी देवी सब भयो से हमारी रक्षया करो तुम्हे नमस्गार है कातियाईनी यह तीन लोचनों से विपूर्शित कुमारा सोम्य मुक्सब प्रिकार के भयों से हमारी रक्षा करें तुमे नमस्कार है बजरकाली जायलाओ की कारण विक्राल प्रतिक होने वाली अत्यन्त भेंकर और समस्त असुरों का संधर करने वाली तुम्हारा तृशूल भयों से हमें बचाए तुमे नमस्कार है देवी जो अपनी दोनी से समफोन जवत को व्याक्त करके जयत्यों के तेज को नश्ट किये देता है वह तुमारा घंटा हम लोगों कुगी पापों से उसी प्रिकार रक्षा करें जैसे मातर अपने पुत्रों की बुरे करमों सी रक्षा करती है है चंडी की तुमारे हाथों में शुषोबिष खड़क जो असुरों के रक्त और चर्वी से चर्चित है हमारा मंगल करें अब तुमें नमस्कार करती हैं देवी तुम प्रसंद होने पर सब रोगों को नश्ट कर देती और कुमित होने पर मनवांचे सभी कामनाओं को में इन धर्म दोई महारत्यों का संधार किया है वे सब दूसरी कौन कर सकती है विध्याओं में ग्यान को प्रिकाशित करने वाली शाफ्त्रों में वीदों में तुम्हारे सीवा किसका वणन है तथा तुमको छोड़कर दूसरी ऐसी कौन सी शक्ति हैं जो इस विश्व को अज्यान में घोरंदुकार से परिपोन मम्ठा रूपनी गड़े से निरंतर भटका रही हो जहां राक्षत वहां भयंकर विश्वाले सर्प शत्रू जहां लिटेरों की सेना जहां दावानल हो वहां तरह समुद्र के बीच में भी साथ रहकर तुम विश्व की रिक्षा कर भगवान विश्वनाथ की बीवंदिन्या हूं जो लोग भक्ति पूर्वां तुमारे सामने अपना मस्तख जुकाते हैं वे संपुद्र विश्व को आश्रह देने वाले हो जाती हैं दीवी प्रिसन हो जैसे इस समय असुरों का वद्ध करके तुम शिक्र ही हमारी रक्षा की है उसी प्रिकार सता हमें शत्रों से के भैसे बचाओ संपून जगत को पापो नश्ट कर दो उत्पात सता पापो के फल को प्राप होने वाले महामारी आदी बड़े बड़े उप्तरवों को शिक्र दूर करो विश्व की पीड़ा दूर करने वाली देवी हम तुमारे ज संसार के लिए उस उपकार वर्कों मैं अविश्य दूंगी देवता बोले सर्वेश्वरी तुम इसी प्रिकार तीनों लोकों की समस्य बादाव को शान्त करो हमारी शत्रों का नाश करती रहो देवी बोली देवता हो विवस्वर मंतर के 28 वे योग में शुम्ब ततन शुम कर्ष से अफ्तिन हो विंध्याचल में जाकर रहूंगी उक्त दोनों असरों को अनाश करूंगी फिर अत्यंत भयंकर रोग से प्रसी पर अफ्तार ले मैं विप्रचिती नाम वाले दानों का वद करूंगी उन भयंकर महादैत्यों को बख्षन करते समय मेरे दाथ अनार के फूल की भाति लाल हो जाएंगी तब स्वर्ग में देफ्ता मिर्टी लोख में मनुश्य सजा मेरे इस्तुति करते हुए उन्जे रख्त दन्ति का कहेंगे फिर जब प्रत्वी पर सो वर्षों के लिए वर्षा दुख जाएगी और पानी का भाव हो जाएगा उस समय मन्यों के इस्तवन करने पर मैं प्रत्वी पर योनी रूपा रूप में प्रकट हूँगी और सो नेत्रों से मुन्यों को देखूँगी अधे मनुश्य शताक्ष इस नाम से मेरा कीर्टन करेंगे देवता उस समय में अपने शरीर से उत्पन हुए शाक को द्वार समसंसार का भरन पोशन करूँगी जब तक वर्षा नहीं रुखेगी तब तक वे शाक भी सबके प्राणों की रश्या करेंगे ऐसा करने से प्रच्चिपर शाकमरी नाम से मेरी ख्याती होगी उसी अफ्तार में मैं दुर्गम नामक महादयत्य कवर भी करूँगी इससे मेरा नाम दुर्गा देवी के रूप में प्रसित होगा फिर मैं जब धिम रूप धारन करके मनुष्यों की रक्षा के लिए हिमाले पढ़हने वाले राक्ष्यों सोग भक्ष को पुद्रख मचा आएगा तब मैं तीनों को कहित करने के लिए छेंप एरो वाली असंकिये ब्रह्मों का रूप धारन करके उस महादयत्य का बद करूंगी उस समय सब लोग ध्राम्री के नाम से चार और मेरी इस्तुति करेंगे इस प्रकार जब जब दसंसार में डानवी बादों पफ्तित होगी तब तब मैं अफ्तार लेकर शत्रों का संगार करूंगी इसी प्रिकार मारकंदे पुराण में सर्वंटी मन्वंतर की कसा के अंत्रक देवी महात्मे देवी फ्तुति का ग्यारवाद्याय संपूर्ण हो बोलो अंबे मार्ची की जै नंग दुर्ग भरानी कीजे भुगवती भरानी कीजे